तो कान में हम सवाल पूछा तनी, दहेज कितना लेम? बिहार क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष राकेश तिवारी जी, पहले ये लड़कुआ जो है ना बिहारे से खेलता था, गोपालगंज से खेलता। हीरोइन से अगर बियाह कर रही तो हीरोइन सेवा टहल करी राउर ना करी।
ना।
<laughs> अरे Mukesh सुन लो, हीरोइन से बियाह नहीं के करेगा तारा, पहले सुन लो। माता जी सीधे कहता नहीं कि हीरोइन सेवा टहल ना करे। जब ईशान किशन झारखंड में खेल के और इंडिया टीम में जा सकता है, जब ये Mukesh जो है बिहार का होके बंगाल में खेल के इंडिया टीम में जा सकता है, तो फिर बिहार के क्रिकेटर बिहार क्रिकेट एसोसिएशन से क्यों नहीं सेलेक्ट होते?
सात मैच टोटल खेले थे जिसमें उनको 35 विकेट मिला था, एक हैट्रिक भी था। उस मैच में हम खुद एम्पायर भी थे।
जरा सोचिए, जो बालक यहाँ पे सात मैच में 35 विकेट गोपालगंज के पिच पे लिया था, बिहार में घूम घूम के खेला था, और जब उसे बिहार में मौका नहीं मिला तो मजबूरी में उसे बंगाल की तरफ रुख करना पड़ा। उहे चाचा जी रहनी जौन Mukesh के खूब रोकनी कि ना नहीं के क्रिकेट खेले के, घर से बाहर जइब तो टंगरी धर के तूर दे। का मोबाइलवा में Mukesh कोनो लड़की उड़की के फोटो, हीरोइन हीरोइन के फोटो रउआ लेके भेजलन कि ना?
ना कुछ ना ना कुछ ना।
आर के सिंह जौन रउआ लइका के प्रतिभा समझनी, गोपालगंज में पिच बनवैनी, लइका के खेलैनी, लइका के आगे बढ़ैनी, उ थानादार से रुआ एक बार मिले जरूर चल जाए। अभी मैं गोपालगंज में Mukesh के घर पे हूं और ये वही Mukesh हैं जो भारतीय टीम में अभी सेलेक्ट हुए हैं और Mukesh की माताजी हैं। कहा जा रहा है कि Mukesh के पिताजी एक टैक्सी ड्राइवर थे और टैक्सी ड्राइवर का बेटा जो है वो कमाल करते हुए जो है भारतीय टीम में सेलेक्ट हुआ है। दुर्भाग्य की बात यह है कि वो बिहार क्रिकेट एसोसिएशन से सिलेक्शन नहीं हुआ है, उसका सिलेक्शन जो है बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन से हुआ है। आ, माता जी हैं, उनसे हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि जब उनका बेटा जो है खेलना शुरू किया था उस समय किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, आ, जब उनका बेटा जो है बिहार छोड़ के बंगाल में गया उस समय किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, और उसके बाद से आज भारतीय टीम में उनका बेटा सेलेक्ट हो गया है तो इन्हें किस प्रकार से गर्व महसूस हो रहा है। सबसे पहले sach tak news में आपका स्वागत है।
हाँ, बहुत स्वागत है, बहुत खुश हैं। हाँ, बहुत
अच्छा, राउर बेटा जौन बाडनी वो अभी बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन से खेलते हुए इंडिया टीम में सेलेक्ट भइल बानी, कैसन महसूस करतानी?
बहुत खुश बानी, बहुत खुश बानी जे हमार लड़का इतना ऊंचा बढ़ गइले, बहुत हमार दिल खुश बाटे।
हाँ। अच्छा, कहल जाता कि अ, अ, राउर मालिक यानी Mukesh के अ, पिताजी जौन बानी उ टैक्सी चलावत रहनी, तो टैक्सी चलावत एगो टैक्सी ड्राइवर अपन लइका के क्रिकेटर बना देलक। आज Mukesh के पिताजी नइखी दुनिया में, अ, तब
इहे तनी अफसोस बा जे बरा रहती तो जितना हम खुश बानी उतना उहों के खुश रहती, बाकी अब वहाँ के नहीं खी, भगवान के उहे खुशी बुझाई जे वहाँ के अथी कहलहनी तब अब का कहिए, दुखे के तो उतना बात बा। बाकी
अच्छा, बंगाल से सेलेक्ट भइल बानी। पहले बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट सौरव गांगुली रहनी, जौन अब भारतीय क्रिकेट टीम के अ, अ, प्रेसिडेंट बन गइल बानी। तो सौरव गांगुली के भी एमे बहुत बड़का योगदान बाटे Mukesh के सिलेक्शन में। तो सौरव गांगुली लाख रुआ का कहे के चाहतानी?
उहों के आशीर्वाद हम देब। हाँ, उहों के आशीर्वाद देब जे उ जैसे हमार लड़का के भइल से उहों के होखो। हाँ।
अच्छा ई बताई कि आ, आज से मैच शुरू होता टे वन डे मैच, तो कब लागता कि कब राउर लइका जौन बाटे वनडे में खेलिहन?
आशीर्वाद। आ हम जब खेले के शुरू बा तब खेले लगी हन तो कहीं नहीं।
अच्छा, पहले गोपालगंज से खेलत रहलन।
हाँ हाँ, अब कहाँ से कहाँ चहुप गइले आ खेली हन और इसमें देखल जाई तो और खुश होखल जाई और भगवान का का।
बिहार क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष राकेश तिवारी जी, पहले ये लड़कुआ जो है ना बिहार से खेलता था, गोपालगंज से खेलता था। आप लोग ऐसा खेल खेले, ऐसा खेल खेले, बिहार क्रिकेट एसोसिएशन को ऐसा बर्बाद किए कि बिहार से सिलेक्शन नहीं हुआ। ये गोपालगंज के लड़कवा का सिलेक्शन हुआ है बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन के थ्रू। ईशान किशन का सिलेक्शन हुआ है झारखंड क्रिकेट एसोसिएशन के थ्रू। जब ईशान किशन झारखंड में खेल के और इंडिया टीम में जा सकता है, जब ये Mukesh जो है बिहार का होके बंगाल में खेल के इंडिया टीम में जा सकता है, तो फिर बिहार के क्रिकेटर बिहार क्रिकेट एसोसिएशन से क्यों नहीं सेलेक्ट होते हैं? आप कैप्टन रहे हैं Mukesh के और आप एक टूर्नामेंट कराए थे, उस टूर्नामेंट का क्या नाम था?
प्रतिभा की तलाश।
प्रतिभा की तलाश, और उसी में सबसे पहले Mukesh जो है सेलेक्ट हुए थे, सही बात है?
जी।
तो Mukesh का एक दूसरा नाम भी था ब्रेटली, बहुत फास्ट बॉल फेंकते थे। तो जब पहली बार Mukesh आपसे मिले थे उस समय क्या लगा था?
वह प्रतिभा की तलाश टूर्नामेंट मिनी स्टेडियम गोपालगंज में है, वहीं हो रही थी। तो यह एक सेंट जोसेफ स्कूल है गोपालगंज में, उसी स्कूल से वह खेलने गए थे। तो वह उनको सात मैच टोटल खेले थे, जिसमें उनको पैंतीस विकेट मिला था, एक हैट्रिक भी था। उस मैच में हम खुद एम्पायर भी थे और उनकी प्रतिभा को देखकर उनको आगे के मैच के लिए बुलाया गया। हम थे और एक मेरे सीनियर खिलाड़ी सत्यप्रकाश नरोत्तम थे, तो उनको बुलाया गया और उसके बाद तुरंत हेमंत ट्रॉफी का चयन हुआ। वह बिहार की प्रतिष्ठित टूर्नामेंट थी, एक वहीं हेमंत ट्रॉफी होता था, उसमें उनका चयन हुआ और हम कंटिन्यू कैप्टन रहे थे उस दौरान। तो गोपालगंज टीम में चयन हुआ और उसके बाद हम लोग मोतिहारी खेलने गए, वहाँ भी Mukesh काफ़ी अच्छा परफॉर्म किए।
उसके बाद कोई टूर्नामेंट बीसीए के द्वारा बिहार में नहीं कराया जा रहा था। कुछ एबीसी के मैच होते थे, वहीं हम लोग घूम के खेलते थे और करीब करीब 60 से 70 मैच हम लोग अपने यहाँ अपने जिला के अंतर्गत सिवान, छपरा घूम के ग्रामीण क्षेत्र में भी टूर्नामेंट खेलते थे।
और उन मैचों में Mukesh का परफॉर्मेंस कैसा रहा था?
कहेंगे तो ये हंसी की बात है कि Mukesh उस समय बेहतरीन ऑलराउंडर हुआ करता था, मध्य क्रम में बल्लेबाजी और शुरुआती गेंदबाजी, लेकिन यहाँ से जब वो आगे गए तो वहाँ सिर्फ बॉलिंग पर ध्यान दिए।
सिर्फ बॉलिंग के यानी बॉलिंग के साथ साथ वो बैटिंग भी कर सकते हैं Mukesh, इमरजेंसी कंडीशन में जब team india फंसेगा तो। जरा सोचिए, जो बालक यहाँ पे सात मैच में 35 विकेट गोपालगंज के पिच पे लिया था, बिहार में घूम घूम के खेला था, और जब उसे बिहार में मौका नहीं मिला तो मजबूरी में उसे बंगाल की तरफ रुख करना पड़ा। सही है कि नहीं? अगर बिहार में मौका मिला होता तो शायद 28 साल जो उम्र है Mukesh का, वो 22 साल के उम्र में ही इंडिया टीम में चले गए होते। सही है कि नहीं है?
आप जी बिल्कुल सही बात है। वहाँ यहाँ पर खेले, यहाँ पर कोई सुविधा नहीं थी। एक बार एक बार बिहार अंडर 19 भी खेले 2010 में, और उसके बाद यहाँ स्थिति अच्छी नहीं थी, परिवार की भी आर्थिक स्थिति उतना उस समय सही नहीं था, और हम भी उस दौरान खेलते थे, हम लोग के भी सीमित संसाधन थे, उसी में मुझसे Mukesh और हम कंटिन्यू खेलते गए। और तब तक Mukesh के लिए कही जो लकी चांस था कि एक यहाँ पर तेज तरार क्रिकेटर थे, वह थानाध्यक्ष बन के आ गए। वह बहुत ही आर्थिक रूप से सपोर्ट किए Mukesh को भी और हमको भी।
वो थानाध्यक्ष का क्या नाम था?
वो थानाध्यक्ष का नाम था आर के सिंह।
आर के सिंह।
हाँ, वह माने बहुत ही सद्भावना कप की शुरुआत उन्हीं की देन.
आर के सिंह जी, आप जहां भी होंगे हम भगवान से प्रार्थना करेंगे कि आप खूब तरक्की करें, क्योंकि आपने एक प्रतिभा का तलाश इस प्रकार से किया कि वो प्रतिभा जो है आज भारतीय क्रिकेट टीम में बुलंदियों तक पहुंचने के लिए तैयार है।
और वहीं जब यहाँ पर आए तो हम लोग अपने जीवन में पहली बार गोपालगंज में टर्फ विकेट देखे, क्योंकि सद्भावना कप की शुरुआत उन्हीं के द्वारा भागलपुर के संडिस कंपाउंड से की गई थी। पहले वह भागलपुर थे, वहाँ महेंद्र सिंह धोनी, विजय दहिया सारे लोग आके खेले हुए हैं। और यहाँ पर वह सद्भावना कप की शुरुआत हुई और बिहार टीम जो बनाए थे खुद, उसमें Mukesh को हम मौका दिए टर्फ विकेट पे, और काफ़ी शानदार बल्लेबाजी Mukesh सॉरी गेंदबाजी Mukesh उस टर्फ विकेट पे किया था। और उसके बाद यहाँ पर देखे लो कि कोई टूर्नामेंट नहीं हो रहा है, मान्यता नहीं था, तो यह भी उसको राय दिए, हम भी राय दिए कि कहीं बाहर तुम खेलो। तो पहले वो कहे थे राजेश चौहान के पास जाने के लिए, राजेश चौहान उनके अच्छे मित्र थे, लेकिन इनके परिवार के अधिकतर लोग का व्यवसाय कोलकाता में था। तो तब तक एक घटना है कि एक्सीडेंट हो गया Mukesh का और एक्सीडेंट में चोट लग गई, तो पिताजी को लगा कि यहाँ रखना ठीक नहीं है, हम अपने पास रखें। तो पिताजी उनको बंगाल बुला लिए और बंगाल क्रिकेट बोर्ड एक ट्वेंटी ट्वेंटी विजन शुरुआत किया तेज गेंदबाज के लिए और स्पिनर के लिए। और इसके लिए तेज गेंदबाज के लिए पाकिस्तान के वकार यूनिस आए थे, और स्पिनर के लिए मुथैया मुरलीधरन श्रीलंका। इन लोगों के बीच में केवल तेज गति के कारण Mukesh सेलेक्ट हुआ।
सिर्फ तेज गति के कारण।
तेज गति,
जरा सोचिए कि यही Mukesh जो है बिहार में शुरू किया था खेल, अगर बिहार में मौका मिला होता तो आज बिहार का नाम रोशन करता कि नहीं करता?
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, बिहार के खेल मंत्री से मैं विनती करना चाहता हूं कि कुछ ऐसा प्रयास कीजिए कि बिहार के क्रिकेटर जो है बिहार में खेले और बिहार से सेलेक्ट हो और तब जाके बिहार का नाम रोशन होगा। आपका बेटा अगर बिहार क्रिकेट एसोसिएशन के थ्रू सेलेक्ट हुआ होता तो शायद चार पाँच साल पहले सेलेक्ट हो जाता। तो बिहार में जौन खेल के दयनीय स्थिति बाटे, खराब स्थिति बाटे, ऊपर रउआ का कहे के चाहतनी?
कोई साथ ना दिहल गोपालगंज में, कोई नेता कोई साथ ना दिहल, तब बाहर चल गए उनकर पापा बोला लहने। हाँ कोई साथ ना दिहल, मान गोपालगंज जिला में जितना नेता थी सब कोई साथ ना दिहल। तो कहले जब जी ना
अच्छा, ओ बड़ा केहू साथ ना देलक, दुख के घड़ी में रउआ संगे केहू ना साथ खड़ा भइल।
ना ना कोई ना।
अ, अब तो बहुत सारा लोग आवत होई।
हाँ बहुत आवता, बहुत आवताटे।
हाँ।
हाँ एमे कोनो बात नहीं के, बहुत लोग आवता, बहुत हमरा दुआर पर अथी होताटे। हाँ
अच्छा, Mukesh अब अ, गोपालगंज कब आवे वाला बड़न?
अब देखी हमकर अब जब समय
अच्छा, कितना दिन पे आवेलन उ यहाँ?
आवेले माने जैसे टाइम मिली नु तो जैसे माने कबो सालों भर पर चली आइहन, कबो जैसे आठों नौ महीना पर चल, माने जब टाइम मिल जाई तो दुइयो तीन दिन खातिर चली आई, ना टाइम मिली तो ना आ सकेले।
अच्छा, अ, रउआ गोपालगंज रहनी, आ कोलकाता जानी कि ना?
जाइले।
तो अब तो Mukesh तो वहाँ से सेलेक्ट भइल बाड़न, तो अब रउआ बिहार में रहेम कि कोलकाता में रहेम?
अच्छा जहाँ रहल जाई। हाँ कलकत्तो में जाइले, घरहु रहिले। हाँ बोलावेले तो ओहू जी जाइले, एहू जी रहिले।
अच्छा, Mukesh के बियाह हुआ भइल बा कि ना?
ना अभी नइखे भइल साहब ना।
अभी नहीं के भइल, तो अब तो होइए जाई।
अच्छा होई बियाह,
मतलब करे के बा कि ना रउआ?
अभी नइखे करे के।
अच्छा, क- करेम ना अब?
हाँ करब।
अ- कितना दिन बाद करेम?
अच्छा ठीक बा, निकलत जास आशीर्वाद से, माने आगा मुँहे निकलत जास खेलत जास।
हाँ। एगो कान में हम सवाल पूछतनी, दहेज कितना लेम?
हाँ <laughs> हम दहेज के का
हाँ, बता दी, बता दी।
ना दहेज के, दहेज के हम का कहीं रउआ से।
दहेज? हाँ, कितना लेम?
जौन
जौन मिल जाओ। आ, जौन मिल जाओ तौन दहेज ले लहल जाई, आ ना मिलो तब सुंदर पतो अगर मिल जाओ तौनो ठीक बाटे, चूँकि लइका तो नाम रोशन करिए देले बाटे। अच्छा, सुननी है कि रउआ पहले ई घरवा में रहत रहनी है में, अब Mukesh जौन बाटे पीछे एगो घर रउआ लाख बनवावतारन, कितना सच्चाई बा?
हम्म हम्म बहुत सच्चाई बा।
बहुत सच्चाई बा।
हाँ।
हाँ, Mukesh बनवाओ तारन।
हाँ, उहे बनावता।
अच्छा, रणजी में भी खेलत रहलन और रेस्ट इंडिया में भी काल खेलले बाड़न। रेस्ट इंडिया के तरफ से जौन बाटे मैन ऑफ द मैच भइल बाड़न। एक इनिंग में चार परसों खेलले बाड़न, एक इनिंग में अ, चार विकेट, अगला इनिंग में एक विकेट। तो राउर लइका जब मैन ऑफ द मैच भइलन रेस्ट इंडिया के तरफ से, लोग आके बतौले होई, तब रउआ कैसन महसूस करत रहनी?
बहुत खुशी रहने।
अच्छा, क्रिकेट देखे नहीं कि ना?
देखिले।
टीवी पे?
टीवी पर चाहे मोबाइल पर देख लीले।
मोबाइलों पे देखे नहीं?
हाँ।
अच्छा, मोबाइल कौन सा रखले बानी रउआ?
ए, बाटे बड़का मोबाइल बाटे।
बड़का मोबाइल।
हाँ।
तो बड़का मोबाइल पे रउआ अपना बेटा के जौन बाटे बड़का बड़का फोटो, बड़का बड़का वीडियो देखे नहीं?
हाँ, देखिले।
अच्छा, एगो बात बताई, जब Mukesh खेले के शुरू करत रहलन तो ओकरा सुने में आवेला कि ए, उनकर चाचा जी बहुत मतलब रोके के कोशिश कैनी कि लफड़ा हो जाई, कहीं विवाद हो जाई, ओकरा खैर वो प्रकार के माहौल रहे, एकर कितना सच्चाई बाटे?
हाँ। सही सच्चाई बाटे।
अच्छा, उ चाचा जी बगले में ना बैठल बानी?
हाँ, उहे है।
अच्छा, इहो से पूछल जाई। अ, अब देखी चाचा जी का ऐसे ही बीपी हाई हो गइल बाटे कि अब का करी। ई उहे चाचा जी रहनी जौन Mukesh के खूब रोकनी कि ना नइखे क्रिकेट खेले के, घर से बाहर जइब तो तो टंगरी धर के तूर देम, लेकिन उहे Mukesh अब विकेट पे विकेट, विकेट पे विकेट तूरा तारन। चाचा जी तब कैसन महसूस करता नहीं?
ओकरा तो बहुत खुशी के हमरा बात बा। ओकरा तो तनी हमरा खराब लागल।
हाँ।
हाँ, ये झ- खाली डर यह रहे कि झगड़ा मत हो जाए, गेंद में झगड़ा हो भी जाला, जीत जीत हार में भी झगड़ा हो जाला, यह डर है जे कोनो रन हमरा लगे ना आवे चाही।
हम्म। हम्म।
एखन तो आदमी खाली नाटे मरल।
अब जरा सोचिए, उन तमाम गार्जियन से मैं कहना चाहता हूं जो अपने बच्चों के प्रतिभाओं को समा-, समझ नहीं पाते हैं। आप अपने बच्चे के प्रतिभाओं को समझें और वो जिस फील्ड में अपना मुकाम बनाना चाहता है सहयोग करें, और अगर आप सहयोगी बनेंगे तो वो बच्चा जो है और ज़्यादा नाम रोशन करेगा। यहाँ पे अभी, अ, बहुत सारे लोग आए हैं, अ, ये लोग जो है Mukesh की कहानी दिखाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। अ, बहुत सारे पत्रकार लोग आए हैं। अ, खेल मंत्री जिस जिला के हैं उस जिला के पत्रकार भी यहाँ पे आ चुके हैं, उस, अ, मतलब उनके विधानसभा के बगल के पत्रकार यहाँ पे आ चुके हैं, लेकिन खेल मंत्री अभी तक नहीं आए हैं। उम्मीद है कि खेल मंत्री तक ये बातें पहुँचेगी और वो आएंगे, माताजी से मिलेंगे और, अ, Mukesh का हौसला बढ़ेगा। और जब Mukesh देखेगा कि बिहार के बारह करोड़ लोग साथ में बिहार के नेता हमारे पीछे खड़े हैं, तो और हिम्मत और हौसला के साथ जो है विकेट को तोड़ेगा। सही है कि नहीं है?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक बार Mukesh के लिए आप लोग ताली बजाइएगा। अभी दे देखिए, देखिए दांत चियार चियार के ताली बजा रहा है सब, देख लीजिए। अब, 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 अब अभी सबसे पूछेंगे हम, Mukesh तो तुम लोगों का भाई है, अंकल है, चाचा है, भाई है, जो भी है, सेलेक्ट हो गए हैं। अब तुम लोग क्या करोगे?
हम पढ़ेंगे अभी।
अभी पढ़ोगे? क्या पढ़ाई करते हो?
अभी इलेवेंथ में है।
अच्छा, तो क्या बनना चाहते हो?
अभी इंजीनियर।
इंजीनियर बनना चाहते हो। चलो ईमानदारी से इंजीनियर बनना, लौंडियाबाजी उंडियाबाजी मत करना, ईमानदारी से इंजीनियर बनना है। सही है कि नहीं है? बनोगे ना ईमानदारी से इंजीनियर? क्रिया खाओ, मुड़ी पे हाथ रखो, क्रिया खाओ। हाँ चलो, माँ पापा का नाम रोशन करना है। तुम क्या बनोगी बताओ?
डॉक्टर।
डॉक्टर बनोगी, तो ईमानदारी से पढ़ाई करोगी ना?
हाँ।
आ, Mukesh क्या लगते हैं आपके?
अंकल जी।
अंकल लगते हैं ना। तो चाचू ने जैसे घर का नाम रोशन किया है ना, वैसे तुमको भी नाम रोशन करना है। तैयार हो?
हाँ।
और ये क्या लगती हैं बताओ?
दादी।
दादी लगती हैं। चलो ठीक है। आ, अच्छा एगो बात बताई, आ, Mukesh तो पहले गोपालगंज में रहत रहलन, आ गोपालगंज में अगर रहतन तो गोपालगंज में कहीं आसपास के लड़की से रउआ बियाह करती। अब तो हीरोइन से बियाह होखे वाला बात सुने में आवता, लोग कहता Mukesh के।
अच्छा, तो उ तो अभी समय बताई, अभी कोनो उनका शादी के चॉइस नहीं है जे अभी शादी हम करे
अच्छा, बड़का मोबाइलवा में Mukesh कोनो लड़की उड़की के फोटो, हीरोइन हीरोइन के फोटो रउआ लेके भेजलन कि ना?
ना कुछ ना ना कुछ ना ना कुछ ना ना, खाली बात करिहन, आशीर्वाद लिहन, आ बस उ लड़की फड़की के कुछ ना नशा में रहेले।
ना ना हाँ।
उ खाली उनका
अच्छा, रउआ कोनो लड़की उड़की देखले बानी कि ना? रउआ नजर में केहू बाटे कि ना?
ना, अभी हम लड़की नहीं देख ले।
हाँ। अच्छा, लोग इहवे के लोग कहता कि कानू हुई हीरोइन से अब बियाह करियन, और रउआ सामने ही लोग कहता।
ना ना। हाँ, अब उ- अब उ- उनका मन के बात बा, बाकी हमार
आ हीरोइन से अगर बियाह कर रही तो हीरोइन सेवा टहल करी राउर?
ना।
ना करी। <laughs> अरे Mukesh सुन लो, हीरोइन से बियाह नहीं के करेगा तारा, पहले सुन लो। माता जी सीधे कहता नहीं कि हीरोइन सेवा टहल ना करी, तो कहीं मतलब गोपालगंज में आसपास में अच्छा लड़की, सामाजिक लड़की, सुसज्जित लड़की जौन माता जी के सेवा टहल कर सको, ओकरा से बियाह करिए, ताकि माता जी के बुढ़ापा में कोनो भी प्रकार के दिक्कत ना हो। सही बात बा कि ना?
हाँ, सही बात बाटे।
माता जी आखिरी में रउआ से एगो हम रिक्वेस्ट करे के चाहतानी,
हम्म, कही।
जौन थानादार यहाँ रहनी, अ, का नाम रहे वहाँ के?
आर के सिंह।
आर के सिंह, जौन रउआ लइका के प्रतिभा समझनी, गोपालगंज में पिच बनवैनी, लइका के खेलैनी, लइका के आगे बढ़ैनी, उ थानादार से रउआ एक बार मिले जरूर चल जाए।
हाँ, जरूर जाए।
कहाँ पोस्टिंग बानी वो?
गया के शेर घाटी थानाध्यक्ष।
अ, गया में शेर घाटी में बानी उ थानादार महोदय। चूँकि जब वहाँ के लागी कि हम कुछ अच्छा कैनी तो हमरा सम्मान मिलता, लोग आवता हमरा के अ, मतलब ओकर फल देता टे, तो कुछ और थानादार लोग आगे आई लोग, कुछ और एसपी आई लोग, कुछ और डीएम आई लोग, कुछ और सरकारी पदाधिकारी आई लोग, और कुछ और क्रिकेटर के बनाई लोग। सही बात बा कि ना? तो रउआ एक बार जाके उ थानादार साहब से जरूर भेंट कर लेम, उ थानादार साहब से जरूर फोन पे बात कर लेम, चूँकि अगर उ ना रहती तो शायद राउर बेटा आज इंडिया टीम में ना रहती। सही बात बा कि ना?
सही बात बाटे।
तो एक बार थानादार महोदय के लिए रौनी के सब कोई ताली बजा दिलंग।
बाकी यहाँ से हमारा ये प्रयास कैसा लगा, Mukesh का खेल आप लोगों को कैसा लगा, बिहार क्रिकेट एसोसिएशन से आखिर आ, बिहार के खिलाड़ी सेलेक्ट क्यों नहीं हो रहे हैं इंटरनेशनल मैचों में, आ, इन सब चीज़ों के बारे में आप लोग अपना राय जरूर रखना। बाकी Mukesh की शादी अभी नहीं हुई है और अच्छा पतोह अगर मिल जाएंगी तो माताजी जो है ना वो बिना दहेज का भी शादी कर सकती हैं। सही है ना? सही बात है ना? ग्यारह रुपया दहेज पे तैयार है माताजी। ठीक है, जय हिंद।